अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम धर्मशाला में अगले वर्ष 15 मार्च को भारत श्रीलंका के बीच खेले जाने वाले टी ट्वेंटी मैच को लेकर एचपीसीए ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। शनिवार को आयोजित एचपीसीए अपेक्स काउंसिल की बैठक के दौरान व्यवस्थाओं को दुरुस्त करने पर चर्चा की गई। कोविड वैक्सीनेशन के बाद एचपीसीए ने आठ फॉर्मेट में टूर्नामेंट शुरू कर दिए हैं। प्रदेश में पहला महिला सब-सेंटर सिरमौर में खोला गया। वहीं प्रदेश में चालू वित्त वर्ष में ग्यारह सब-सेंटर खोले गए हैं। शनिवार को एचपीसीए अपेक्स काउंसिल की इस वर्ष की तीसरी बैठक की जानकारी देते हुए एचपीसीए सचिव सुमित शर्मा ने बीसीसीआई के फ्यूचर प्लान की जानकारी दी।
देखिए, किसी भी क्रिकेट संस्था का अपेक्स काउंसिल का मीटिंग जो होता है वो प्री शेड्यूल्ड क्वार्टरली करना होता है। उसी कड़ी में आज हिमाचल प्रदेश क्रिकेट संघ की इस फाइनेंशियल ईयर की ये चौ तीसरी ऐसी चौथी बैठक, तीसरी बैठक थी और इस बैठक में कुछ क्रिकेट से संबंधित और मूल आधारभूत ढांचा जो क्रिकेट से संबंधित जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें मजबूती के लिए और हमारे यहाँ पे क्रिकेट के कुछ सब सेंटर्स हैं उनको वहाँ पे के खिलाड़ियों की मूलभूत सुविधाओं, इन सब विषयों को लेकर के आज चर्चा हुई है। और निश्चित रूप से हिमाचल प्रदेश का क्रिकेट देश भर के और विश्व स्तरीय क्रिकेट के ये जो कोरोना महामारी के कारण था बहुत इफेक्टेड हुआ था, प्रभावित हुआ था, लेकिन वैक्सीनेशन के पश्चात अब ये क्रिकेट की गतिविधियाँ शुरू हुई हैं और जिसमें हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन ने भी अपने जो डोमेस्टिक क्रिकेट सेशन था वो अपना 19 जुलाई से शुरू किया था और अलग-अलग आठ फॉर्मेट्स के अंदर अलग-अलग टूर्नामेंट्स का आयोजन किया retrospective to the decision taken by the BCCI cricketing format. तो अब हम इस वक्त लास्ट अपने टूर्नामेंट जो इंटर डिस्ट्रिक्ट्स के टूर्नामेंट है, लास्ट ही लास्ट दो तीन टूर्नामेंट हमारे रह गए हैं, जिसमें कि अभी हमारा इस वक्त हम जहाँ मैदान में खड़े हैं यहाँ पे सीनियर डिस्ट्रिक्ट डे मैचेस का इंटर डिस्ट्रिक्ट चल रहे हैं, यहाँ से हमारी सीनियर टीम का चयन होगा। और वीमेंस की जो टी ट्वेंटी की क्रिकेट की टूर्नामेंट हमारे फरवरी 2022 में ए, किसी अन्य राज्य में होगी, तो उसमें हिमाचल प्रदेश की महिलाओं की क्रिकेट टीम की प्रिपरेशंस को लेकर के चर्चाएं हुई हैं। अंडर 16 का टूर्नामेंट अभी सूरत में होगा, तो उसके मैचेस जो हैं, जो ग्रुप मैचेस हैं वो वहाँ पे हमारे ऊना में चल रहे हैं, तो उसके पश्चात उनका कैंप और टीम डिपार्ट करेगी। इन सब विषयों पर चर्चा हुई है। उसके साथ साथ मूल जो हमारे गांव तक क्रिकेट को बढ़ाने का जो मूल उद्देश्य हमारे मेंटोर अनुराग सिंह ठाकुर जी का था, उसके ऊपर हम बार बार स्ट्रेसफुली काम कर रहे हैं कि हमारे सब सेंटर्स विकसित हों, दूर दराज गांव तक विकसित हों। तो उसके ऊपर लगभग हमारे चवालीस ऐसे सब-सेंटर अभी तक विकसित हुए हैं। हमने इस फाइनेंशियल ईयर में हमने ग्यारह नए सब-सेंटर एस्टेब्लिश किए और स्पेशली एक वुमेन क्रिकेट सब-सेंटर जिला सिरमौर के अंदर हमने जो था वो इस बार एस्टेब्लिश किया है। पहला हिमाचल प्रदेश का वीमेन का सब-सेंटर है वो, जिसपे exclusively for women's cricket activity के लिए है और जिसका कि उद्घाटन हमारे बीसीसीआई के ट्रेजरर अरुण सिंह धूमल ने किया था। तो उसके अलावा और दो तीन हमारे सब सेंटर्स को लेकर के इश्यूज हैं, उन सबको हमने डिस्कस किया और निश्चित रूप से आने वाले समय में हिमाचल की के नौजवानों को अच्छा क्रिकेट के अंदर स्पेस मिले, बढ़िया अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिले और वो हिमाचल का नाम देश भर की क्रिकेट के साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बनाएं, उस उद्देश्य के साथ सारे विषयों को हमने आज चर्चा में लाए।